नमस्ते, मेरा नाम है सूरज और आप देखना शुरू कर चुके हैं माई smart Trick. दोस्तों haryana police constable का आज से फॉर्म भराना शुरू हो चुका है, उसी का हम डिटेल्स वीडियो लेके आपके सामने आए हैं कि पोस्ट वाइज क्या क्या पोस्ट है, कितना रनिंग है, बाकी सारा चीज़ मिलेगा इसको आप वीडियो में, और प्रीवियस ईयर का कटऑफ भी साथ ही साथ इस वीडियो में मिलेगा। ठीक है, तो आइए बोर्ड पर हम देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों haryana police constable 2021 भर्ती यहाँ पर लिखा हुआ है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की अगर दोस्तों बात करें तो कितना है, बहत्तर सौ अंठानवे है। टोटल नंबर पोस्ट बहत्तर सौ अंठानवे है दोस्तों। ठीक है, कांस्टेबल जीडी मेल की अगर बात करें तो पचपन सौ सीट है, और फीमेल की अगर बात करें कांस्टेबल जीडी फीमेल की तो ग्यारह सौ सीट है। इसके साथ साथ दोस्तों कांस्टेबल फीमेल है दुर्गा वन की पोस्ट की बात करें तो सिक्स नाइन एट पोस्ट है। ठीक है, ठीक छः सौ अंठानवे पोस्ट है। ठीक है, अब दोस्तों अब बात कर लेते हैं हाइट हमारा कितना मांग रहा है। मेल कैंडिडेट के लिए हाइट है 170 यानी 170 सेंटीमीटर है, और जो रिजर्व कैटेगरी मेल है उनके लिए 168 यानी एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट है, और फीमेल के लिए मांग रहा है दोस्तों एक सौ अंठावन सेंटीमीटर हाइट, और यहाँ पर जो रिजर्व कैटेगरी के फीमेल है उनका मांग रहा है एक सौ छप्पन सेंटीमीटर हाइट। ठीक है, अब दोस्तों चेस्ट कितना मांग रहा है, यहाँ पर चेस्ट लिखा हुआ है मेल कैंडिडेट का तिरासी से लेकर सतासी सेंटीमीटर चेस्ट है, और रिजर्व कैटेगरी के लिए इक्यासी से पचासी है। ठीक है, अब दोस्तों रनिंग की अगर बात करें तो रनिंग मांग रहा है मेल के लिए ढाई किलोमीटर है, समय दिया है दोस्तों बारह मिनट, बारह मिनट में रनिंग करना है ढाई किलोमीटर, और फीमेल के लिए रनिंग है एक किलोमीटर मात्र छः मिनट में। ठीक है, अब दोस्तों अगर बात करें कि प्रीवियस ईयर्स का कट ऑफ किया गया था तो उससे अंदाजा लग जाएगा कि इस साल हमारा इतना मार्क्स मारना है तो हमारा नंबर सिक्योर हो जाएगा फिजिकल के लिए। अगर पिछला साल के कट ऑफ बात करें दोस्तों तो जनरल कैंडिडेट के लिए गया था संतावन पॉइंट सिक्स जीरो, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। अब एससी का गया था दोस्तों इक्यावन पॉइंट फोर जीरो, ठीक है। अब बीसीए का गया था तिरपन पॉइंट अस्सी, ठीक है। अब बीसीबी का गया था छप्पन पॉइंट टू जीरो। अब ईएसएम जनरल का गया था दोस्तों चौवालीस, ठीक है, आप मिला लीजिएगा आप जिस कैटेगरी में आते हो। ईएसएम एससी का गया था केवल अट्ठाईस दोस्तों, और ईएसएम बीसीए उनका गया था तेईस पॉइंट फोर, और ईएसएम का केवल गया था छत्तीस, ठीक है। और ईएसएम बीसीबी का गया था केवल चौवालीस। तो ये हमारा कट ऑफ था, आप जिस कैटेगरी में है प्रीवियस ईयर का मिला लीजिएगा। और दोस्तों एक जो नम एक मतलब मार्क्स था, मतलब एक क्वेश्चन 0.8 मार्क्स का था, आप ये भी ध्यान रखिएगा 0.8 मार्क्स का एक क्वेश्चन था। अब दोस्तों exam date की अगर बात करें तो exam date हमारा कब हो सकता है। सो बहुत सारे लड़के पूछ रहे हैं, अभी तो नोटिस आया नहीं है फाइनल exam date कब होगा, लेकिन जो टेंटेटिव एग्जाम है, जो अनुमानित है exam date, वो लास्ट वीक ऑफ मार्च हो सकता है। बहुत सारे अखबारों में ये आया था कि दोस्तों एग्जाम हो सकता है सत्ताईस या अट्ठाईस मार्च को हो सकता है, सत्ताईस अट्ठाईस मार्च को हमारा एग्जाम हो सकता है। तो सत्ताईस अट्ठाईस मार्च को मान के चलिए कि हमारा एग्जाम होगा। तो ज़्यादा समय नहीं है, आज से फॉर्म भराना शुरू हो चुका है। फॉर्म को अगर फीस की बात करें दोस्तों तो जनरल और जो अदर स्टेट है उसके लिए हंड्रेड रुपीज़ है, और बाकी पचास रुपये और अलग है दोस्तों, जो वहाँ का लोकल है और रिजर्व रिजर्व कैटेगरी के लिए है, फीमेल के लिए है, तो आप देख लीजिएगा। तो ये हमारा प्रीवियस ईयर का कटऑफ था। अब दोस्तों बात करते हैं कि सिलेबस क्या जाएगा, तो मैं एक बार लिख लेता हूँ, उसके बाद आपसे मिलता हूँ। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि सिलेबस क्या रहेगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों syllabus 2021 का। सबसे पहले subject wise number of question, marks और टाइमिंग यहाँ पर है। सबसे पहले जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो बीस, पच्चीस से तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। पच्चीस से तीस क्वेश्चन जनरल नॉलेज और करंट अफेयर का रहेंगे, तो ठीक है। अब reasoning ability and mental aptitude के कितने क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, वो आठ से दस क्वेश्चन रीजनिंग के रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन का दोस्तों बात करें वो दस से बारह क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। अब हरियाणा जीके जो लोकल वाइज हरियाणा स्टेट है उसके जीके की बात करें तो वो बीस से बाईस क्वेश्चन रहेंगे, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन है दोस्तों अदर स्टेट के छात्रों के लिए। बीस से बाईस क्वेश्चन हरियाणा से रिलेटेड जीके पूछे जाएंगे, ठीक है। अब कंप्यूटर नॉलेज से भी दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो क्वेश्चन होंगे दस से पंद्रह क्वेश्चन कंप्यूटर से रिलेटेड पूछे जाएंगे। अब इंग्लिश दोस्तों जनरल इंग्लिश और सामान्य हिंदी के भी क्वेश्चन रहेंगे, वो रहेंगे बारह से पंद्रह क्वेश्चन। तो ये हमारा सिलेबस है, इसी के बीच से हमारा जो पूछेगा क्वेश्चन यही पूछेगा, आप ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। अब दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि पूरा टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन हंड्रेड है, लेकिन एक क्वेश्चन जीरो पॉइंट एट मार्क्स का है, यहाँ पर लिखा भी है, तो पूरा हंड्रेड मार्क है, अस्सी पर ही हमारा अच्छी आएगा, ठीक है। अब दोस्तों पे स्केल की अगर बात करें तो कितना रहेगा हमारा पे स्केल, ये रहेगा दोस्तों इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर sixty nine thousand one hundred, उनहत्तर हज़ार एक सौ तक के बीच में रहेगा, ठीक है, लेवल थ्री का लगाकर, ठीक है। एज दोस्तों कितना पूछ रहा है एग्जाम में, मतलब ले रहा है कितना के बीच फॉर्म भर सकते हैं लड़के, एज अठारह सौ पच्चीस के बीच एज मांग रहा है, ठीक है। और दोस्तों निगेटिव की बात करें तो नो निगेटिव, निगेटिव है ही नहीं, आपको हंड्रेड मतलब हंड्रेड क्वेश्चन टच कर देना है, जो आपको याद हो या चाहे ना याद हो, हंड्रेड भी क्वेश्चन टच कर देना है। तो सिलेबस में फोकस करना है दोस्तों आपको कहाँ, हरियाणा का जीके पढ़ लेना है दोस्तों, ठीक है। हरियाणा से रिलेटेड जीके पूछ लेगा, सबसे ज़्यादा ये पूछेगा। उसके अलावा दोस्तों जनरल और करंट अफेयर से भी हाँ हम ज़्यादा क्वेश्चन पूछेगा, पच्चीस से तीस क्वेश्चन पूछेगा। और हिंदी इंग्लिश से दस से बारह, बारह से पंद्रह क्वेश्चन पूछेगा, और कंप्यूटर नॉलेज भी क्वेश्चन है, मतलब इतना मिला कि ये सब क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है दोस्तों। तो यही हमारा सिलेबस रहा, पे स्केल, एज और निगेटिव है नहीं। पूरा टाइमिंग अगर बात करें एग्जाम कितना देर का होगा दोस्तों, नब्बे मिनट का एग्जाम है। तो आप exam date दोस्तों, अगर exam date तो मैंने पहले भी बताया था सत्ताईस से अट्ठाईस तारीख होगा दोस्तों, सत्ताईस से अट्ठाईस मार्च के बीच एग्जाम है, ठीक है। सत्ताईस से अट्ठाईस के बीच हमारा एग्जाम है मार्च में, तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो इस दिन एग्जाम होगा, ज़्यादा समय बचा नहीं है दोस्तों, आप अभी से तैयारी में लग जाए, ठीक है। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो से आपको मदद मिली होगी। अगर वीडियो से आपको ज़रा सा भी हेल्प हुई तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें दोस्तों, धन्यवाद।